विडियो जो है वो देला समित के जो भी नॉन डिजिक पोस्ट है उनका फॉर्म कैसे फिल करना है इसके टॉपिक पे है क्योंकि बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं कि कंडिडेट्स को फॉर्म भरने में दिक्कत आ रही है तो मैं सारे डाउट क्लियर कर दूँगा आज और आप आ मार्च वजे तक तो जो आप फॉर्म भरोगे 22 मार्च से 30 सप्राइल तक इसके लावा जो ट्रांजेक्शन फीस के लिए है वो भी तीस तारी को ही लाज्ट टेटर्स की और करेक्शन करने के लिए आपकी डेट 25 से लेकर 45 तक है और अभी एड्मिट कार्ड या डेट आफ की कोई डेट अभी तक वेड्साइट पर अनाउंस नहीं हुई है और जिस वेड्साइट से आपको फॉर्म भरना है वह भी वेड्साइट आपको यहां दी गई है इसके लावा फॉर्म फीस की बात करें तो देखी जो फीमेल स्टाफ नर्स है उसके लिए एक हजार रुप पर टोटल फीस लगेगी क्योंकि इनकी अप्लिकेशन फीस निल है और इसके लावा जितनी भी पोस्ट हैं उनके लिए 500 प्लिकेशन फीस 500 प्रोसेसंग और 1000 टोटल फीस जन्रल एट डॉड्लूएस और ओबीसी के लिए और जो SCST का टेकरी है उनकी के वल प्रोसेसंग फी तो आपको सबसे पहले रेजिट्रेशन करना होगा वेबसाइट पर जाकर और उसके लिए जो आपके डोकुमेंट लगेंगे वो हैं देखिए पहला जो है आपका कंप्यूटर या लैप्टॉप होना चाहिए प्रॉपर इंटरनेट कनेक्टिविटी के साथ दूसरा पर्टि चाहिए पर गर्वेबसाइबर या उन्वर्णर फे और मैंने सुना कि जिसे कई कंडिडेट थो अधार का ओप्सन नहीं तेरा है तो आपको आधार का उप्सन ही यूच करना है तो आप अधार का उप्सन चूछ करके वहां अधार नंबर डाल देंगे वो भी वैलिश अध इसके बाद डेटा बर्थ डेटा बर्थ आपकी वही लगेगी जो आपकी 10th के certificate में है तो डेटा बर्थ का जो पूरूफ होता है तो आप साथ में 10th की मार्ग सीट भी जरूर रखें जो भी डिटेल है डेटा बर्थ की उसी के हिसाब से इंटर करें इसके बाद आप में जो आपका फोटो लगा हो और उसके दांच मेंदर्याद की सील और साइन हो ठीक इसके लाब एजुकेशनल कॉलिफिकेशन डिटेल जो भी आप जिस पोस्ट पर फॉर्म भर रहे हो उसके लिए आप एलिजबल हो या नहीं आप नोटिफिकेशन से देख लें और उससे कैटेगरी है उसके अकॉर्डिंग आपको अपना सर्टिफिकेट तयार रखना है और साथ में यह भी ध्यान रखना है मैंने कैटेगरी के बारे में जो सर्टिफिकेट लगेंगे उसके लिए एक वीडियो बनाया हुआ हुआ है OBC और EWS के लिए क्यूंकि सबसे ज़्याद में जो 10 से 200 के वी के बीची होनी चाहिए अब देखिए इसमें ब्लैक और वाइट बिद 80% फेस बिदाउट मास्क और इसमें सीधा सीधा लिखा हुआ है तो उसको मैं सिंपल लेंग्वेज में आपको बताता हूँ जो भी आपकी फोटो होगी पासपोर्ट साइज की उसम बाइब लाइट वाइट रहता है तो सबसे बिटर होगा इसके लाब कोई आप लाइट वैग्डाउंड भी यूज कर सकते हैं वह अगर वाइट वैग्डाउंड यूज करेंगा तो बिटर होगा फॉर्म डिजेक्ट होने के चांसे एक परसेंट से भी कम होगे इसके मतलब अंगुठे का निशान भी आपको स्कैन करके अप्लोड करना है तो गया सबसे ज्यादा कंफ्यूजन इसी पर हो रहा है कि मतलब अंगुठे का निशान अब इसमें यह नहीं लिखा हुआ है कि लिफ्ट का लगाना है या राइट का तो इसी का आप फैदा उठा सकते सब्सक्राइब कर तीस के वी तक जो फाइल की साइज होनी चाहिए तो आप चाहिए लिफ्ट का लगाओ या राइट का उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला इसके बाद साइज ऑफ यह हो गया अब वैलिड इमेल आडी आपके पास एक वैलिड इमेल आडी होनी चाहिए एक वैलिड मोगाइल नंबर होनी चाहिए जिसमें OTP आएगा आपका और जो देखिए अब इसमें एक चीज़ और लिखा हुआ है कि देखिए विदर दे फुल्फिल दे एलेजबिल्टी कंडिशन फॉर्ट एक्जामिशन एज प्रिस्क्राइब इन आर्डर टू अवाइ जो भी डॉकुमेंट लगने उनको प्रॉपर उनके बारे में पढ़ने नौटिफिकेशन को ध्यान से पढ़ने ताकि जो करेक्शन आपको ना करना पड़े मतलब ऐसी नौबत ना है कि आपको बार-बार करेक्शन करना पड़े फॉर्म में इसके बाद अब देखिए यहा साइज का होना चाहिए क्या होना चाहिए कैसे करना है आपको मैंने बता दिया है तो अब देखिए जब आप अप्लाई करें तो सबसे पहले होगा रिश्ट्रेशन करना होगा इमेल आइडी और मोबाइल नंबर से और इसके बाद आपको जो डॉक्मेंट है वो अपलोड क हो गया है बट उसमें नहीं दिखा रहा है की फॉर्म की फीस नौट पेट दिखा रही तो आप 24 घंटे का इंतिजार कर लें 24 घंटे के बाद आप पर जो फॉर्म फीस का स्टेटस है वो क्लियर हो जाएगा अब इसके बाद आँगे देखेंगे तो यह देखिए तो फाइनल सब्मिशन ऑफ ओनलाइन अप्लिकेशन फॉर्म बिल रिमें इनकम्प्लीट इफ स्टेप टू एंट्री आ नाट कम्प्लीटेड आपको फॉर्म भरते टाइम यह ध्यान रखने कोई भी स्टेप आपको फॉर्म रिजक्त हो जायेगा और इसके बाद कोई ब्यांको चंस नहीं मिलने वाला है फॉर्म को दूबारा बढ़ने का और दूफरी बात कि अभीन झाल नहीं होगी पास रखें इसके बाद photograph आपको आर्ट photograph size रखनी है सेम photograph रखने हैं आपको अपने पास और जो बी कार्ड है आपका जो government प्रिंट ले जाना पड़ता है साथ में वही फोटो ले जाना पड़ती है जो आपने टाइम लगाई थी इसके लिए पहले से इन्होंने बता दिया कि इतनी चीज़ें आपको अभी से रखनी है ओ आपकी जानकारी की बात नहीं जतना था मैंने बता दिया है और और कुछ करने के ज़रूदत नहीं है गाईज आपको जितनी जानकारी मैंने दी है उतनी जानकारी से आप आसानी से पना फरम भर सकते हैं साथ में एक और confusion है जो जो address है तो उसमें जो precise मांग रहा है precise number और name तो जो एक confusion आया था candidate को तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ जो precise number और name डालना है तो उसमें और कुछ नहीं डालना है आपको जो house number है आपका वो डालना है अगर house number नहीं है आपके पास तो आप अगर rent का है तो जो honor है उस घर का उसका नाम लिखिए या फिर अगर आपका अपना घर है तो आप अपने पापा का नाम लिखिए उस पे तो precise जो है उसमें बस यह ज़िए करना है number है अगर आपके पास अपने घर का तो आप घर का मकान करमांग डाल दें और अगर नहीं है तो rent का है तो मकान मालिक का नाम और अगर आपके खुद का घर है अन हाउस है तो आपने पापा का नाम डाल देना है आपको वाईस यह थी जानकारी नवोदय नान टीचिंग स्टाफ का जो फॉर्म फिल हो रहा है उसक में ऐसे informative वीडियो के लिए हमारे चनल को subscribe जरूर करें